देखो होता क्या है, अगर ए काम शुरू करेगा तो काम 17 दिन में होगा, अगर बी काम शुरू करेगा तो 17 टू बाई थ्री डेज लगेंगे। मतलब ये हो क्या रहा है, और ये ऑल्टरनेट लेवल का, ऑल्टरनेट पैटर्न वाला क्वेश्चन है, बेहतरीन प्रश्न है। मुझे एक बात बताओ, सपोज मैं आपसे कहूं कि ए और बी ऑल्टरनेट काम कर रहे हैं, ए और बी ऑल्टरनेट काम कर रहे हैं और टोटल वर्क 17 डेज में कंप्लीट होता है। ए और बी ऑल्टरनेट काम कर रहे हैं और टोटल वर्क 17 डेज में कंप्लीट होता है। तो आप सोचो अगर ए काम शुरू करेगा, या चलो एक काम करते हैं 17 को 7 कर लेते हैं। फर्स्ट डे ए काम करेगा, सेकेंड डे बी काम करेगा, फिर ए काम करेगा, फिर बी काम करेगा, फिर ए काम करेगा, फिर बी काम करेगा, फिर ए काम करेगा। तो देखो ए ने कितने दिन काम किया, ए ने 4 दिन काम किया और बी ने कितने दिन काम किया, 3 दिन। तो टोटल काम कितना हो गया, 7 दिन। आ रही बात समझ में? अगर मैं आपसे कहूं कि ए और बी ने ऑल्टरनेट काम किया और टोटल वर्क 5 डेज काम किया, आप तुरंत बोलोगे सर दो दिन, दो दो दिन तो किया ही होगा और एक दिन इसने और किया होगा, यानी हमारे ए वाले भैया ने 3 दिन काम किया होगा और बी ने 2 दिन काम किया होगा। आ रही बात समझ में? अच्छा, अगर मैं आपसे कहूं कि ए और बी ने मिलकर complete work five two by three days में किया, ऑल्टरनेट काम किया और complete work five two by three days में किया, इसका मतलब क्या है कि 2 दिन ए ने काम किया, 2 दिन बी ने काम किया, एक दिन ए ने काम किया होगा और रिमेनिंग वर्क इस भाई ने खत्म किया होगा। मतलब 3 दिन ए ने काम करा और two two by three days B ने काम करा, तो आ गया ना टोटल five two by three days. क्या आपको ये बात समझ में आ गई होगी, है ना? आ रही है बात समझ में कि ये चल क्या रहा है? समझ में आई इतनी बात? तो अब आप सोचिए कि अगर ए वर्क स्टार्ट करेगा तो उसने, अगर ए वर्क स्टार्ट करेगा तो टोटल वर्क 17 डेज में हुआ, मतलब 17 को पहले तो आप ऐसे करो कि 8 दिन इसने काम किया होगा, 8 दिन इसने काम किया होगा, एक दिन इसने काम किया होगा, यानी ए ने 9 डेज काम किया होगा और बी ने 8 डेज काम किया होगा, तभी तो 9 प्लस 8 कितना हो जाएगा, 17 हो जाएगा। अगर बी वर्क स्टार्ट करे, अगर बी काम स्टार्ट करे तो टोटल वर्क 17 टू बाई थ्री डेज में होता है। इसका मतलब 8 डेज इसने काम किया, 8 डेज इसने काम किया, एक दिन इसने काम किया, 2/3 इसने काम किया, तो 9 डेज इसने काम करा और 8 टू बाई थ्री डेज इसने काम करा, तो दोनों का मिलकर काम कितना हो गया, 17 टू बाई थ्री, है ना। जल्दी से मुझे यस में बता दो कि सर हाँ ये दोनों बातें मुझे समझ में आ गई हैं।
अगर 17 काम किया है ऑल्टरनेट 8 प्लस 8 प्लस 1, तो 9 डेज हमारे ए भाई काम करेंगे, 8 दिन बी काम करेगा। अगर टोटल वर्क 17 टू बाई थ्री है और बी वर्क स्टार्ट करता है तो 8 plus 8 plus 1 plus two by three, 9 days B काम करेगा, 8 टू बाई थ्री डेज ए काम करेगा। गॉट इट? चलो अब इसको प्रोसेस में लेते हैं। अगर ए वर्क स्टार्ट करे तो टोटल वर्क 17 डेज में होता है, इसका मतलब ए 9 डेज काम करेगा तो बी 8 डेज काम करेगा। अगर बी वर्क स्टार्ट करे तो टोटल वर्क 17 टू बाई थ्री डेज में होता है, तो इसको अभी मैंने आपको समझाया था कि ये 9 डेज काम करेगा और ये 8 टू बाई थ्री डेज काम करेगा। क्लियर है? अब बात समझना, मुझे बताइए कि पहले ए काम कर रहा था 9 डेज, ठीक है, और अब वो कितने दिन काम कर रहा है, 8 टू बाई थ्री डेज। तो ए पहले 9 डे काम कर रहा था, अब 8 टू बाई थ्री डेज काम कर रहा है, और इनका टोटल मैं यहां लिख रहा हूं 17 टू बाई थ्री, है ना। तो हमारे ए वाले भैया ने 1/3 डे काम कम किया, 9 में से 8 टू बाई थ्री कम करेंगे तो 1/3 आएगा, मतलब ए ने 1/3 काम कम किया, तो इसके कारण ये जो बी वाले भैया थे इनको एक दिन ज्यादा काम करना पड़ गया, है ना। बी को एक दिन एक्स्ट्रा काम करना पड़ गया। ए ने 1/3 डे काम कम किया तो बी को 1 डे ज्यादा काम करना पड़ा। तो इससे तुरंत मुझे ए और बी की एफिशिएंसी पता चल गई थ्री रेशो वन। ये बात आपको समझ में आई या नहीं आई? ठीक है, तुरंत एफिशिएंसी पता चल गई थ्री रेशो वन। डन है। अब अगला सवाल क्या होता है, हमें टोटल वर्क निकालना है। आप किसी भी इंसान से टोटल वर्क निकाल लो। टोटल वर्क कैसे पता करेंगे, एफिशिएंसी पता चल गई तो या तो इसको ले लो या इसको ले लो। तो ए की एफिशिएंसी 3 है, बी की एफिशिएंसी 1 है। ए ने 9 डेज तक काम करा, बी ने 8 डेज तक काम करा, तो इसका टोटल वर्क 27 है, इसका 8 है, यानी टोटल वर्क कितना आ गया, 35 आ गया। और अगर 35 वर्क मुझे दोनों से करवाना है, 35 यूनिट्स काम अगर मुझे ए और बी दोनों से कराना है, उन्होंने बोला है दोनों साथ मिलकर कितने दिन में करेंगे, तो 35 वर्क अगर दोनों से कराना है तो दोनों 4 की एफिशिएंसी से करेंगे, तो 4 से कैंसिल करेंगे, 4 8 जा 32 और बचेगा आपका थ्री बाय फोर, तो एट थ्री बाय फोर डेज में टोटल काम हो जाएगा। Option D is the right answer.